अपनी कमाई का 30% हिस्सा गौवर्मेंट टेक्स के नाम से ले जाती है क्या ये लेजिटिमेट है? आईए सोचते हैं इस वीडियो में नमस्कार! जोट संस्ता आपका स्वागत करती है तो पिछली बार हम यहां रुके थे कि क्या हमें टेक्स भरना बंद कर देना चाहिए या नहीं कर देना चाहिए? और हम स्लोटर हाउस के बार में भी डिसकस कर रहे थे देखिए, कोई आदमी बिजनस करे या ना करे लेकिन security और services government प्रोवाइड करती ही है इसलिए tax लेने का government के पास right है और हर एक citizen की tax भरने की responsibility आती है यदि कोई नहीं भरता है तो वो tax चोरी कर रहा है ऐसा कहा जाएगा हाँ, government जो slaughter house में subsidy देती है वो अन्याई या अन्यातिक action है, बिल्कुल सही क्योंकि सारी प्रजा non-wedge नहीं है न उल्टा vegetarian लोग ज्यादा ही है तो भी veg eating services में कुछ नहीं करने वाले government वही पुराने British law के अनुसार hygienic meat provide करने के लिए खर्च निकालती है ये government की सीधी partiality है इस अन्याई action का विरोध हो सकता है और करना भी चाहिए लेकिन उसके नाम से कोई citizen tax चोरी करने का गलत step नहीं उठा सकता कोई वो tax के पैसो का सत्कार्य कर ले तो भी चोरी तो चोरी ही रहेगी तो क्या tax का planning भी नहीं करना चाहिए planning का meaning चोरी नहीं है भाई tax में planning करना ये कोई बुरी बात नहीं है लेकिन planning के नाम से bogus file खड़ी करके इधर उधर के बहाने बना कर earning नहीं करने वाले परिवार जनों के नाम पर file बना देना ये तो सरासर गलत ही है लेकिन tax उसकी limit में रहना चाहिए न 30% tax भर देंगे तो हमारे हाट में क्या हैगा अरे पर 30% tax हर किसी को थोड़ी भरना है उतना tax तो particular slab में ही लगता है हकिकत में शास्त्रों ने राज्य को प्रजा की income से one-sixth portion यानि की 17% लेने का अधिकार दिया है जो security वगेरा जिम्मेदारी निभाने वाली government के लिए rational भी है आज इंडिया में GDP के हिसाब से total tax का ratio देखे तो 16.8% ही है और धीरे धीरे उसको भी कम करने का प्रयाश जारी है दूसरी और इंडिया आज welfare state है security वगेरा के सिवा बहुत सारी civil services भी देता है तो उसकी तुलना में ये 30% tax को irrational कैसे कह सकते है आज world standard की भी बात करें तो UK, US जैसे developed countries से इंडिया का tax revenue to GDP ratio कम ही है लेकिन कुछ citizens 30% tax भरे और maximum population tax भरे ही नहीं ये न्याय नहीं है ठीक है, जरा शान्ती से सोचे maximum population direct tax नहीं भरती है बाकी indirect tax तो सब भरते ही है दूसरी और हम एक society में जीते हैं जंगलों में नहीं जिनको ज्यादा tax भरना पड़ता है उन्होंने उतना ज्यादा कमाया भी इसी society से है ना तो क्या उनकी ज्यादा contribute करने की duty नहीं है जैसे घर में बड़े भाईया हर तरीके से सक्षम है तो उनको घर की बड़ी जिम्मेदारी आएगी वहाँ कौन कितनी facility ले रहा है वो देखा नहीं जाता वहाँ सिर्फ इतना ही देखा जाता है कि बड़ा भाई capable है उनका development इसी घर से हुआ है इसलिए घर के प्रति उनकी इतनी responsibility तो आती ही है करियर की ये सारी बाते जेंट्स और लेडिज दोनों को equally apply होती है या कुछ फर्क पड़ता है आपने आखिर में इस जमाने का burning issue निकाल दिया तो भी उसमें से एक point विचार करी लेते हैं सबसे पहले इस बात को समझने की ज़रुरत है कि boys हो या girls सभी को जो life में उपियोगी हो वैसा ही education लेना चाहिए धेर सारी information प्राप्त कर लेने से life में उसका कोई use नहीं होता वो सिर्फ time, energy और अपने brain की capacity इन तीनों को खा जाता है लेकिन आज trend के अनुसार girls या तो boys एक बार degree ले ही लेते हैं बाद में सोचते हैं कि अब job करेंगे तो ही इसका फाइदा है ये बात तो पहले सोचनी चाहिए थी कि मुझे job नहीं करनी है तो degree क्यों लो लेकिन तभी विचार करते नहीं है और बाद में उसका time होता नहीं इस वज़े से खास करके आज की ladies अब degree तो मिल गई अभी उसका कुछ तो use करूं ऐसा सोच कर professional practice की तरफ दोड़ती है पर वे important बात भूल जाती है कि motherhood मुझसे inseparable है वो मैं अपने life partner को transfer नहीं कर सकती वो responsibilities छोड़के मैं चाहे जितना प्रयास करूँ लेकिन मेरा बच्चा मेरे प्यार से वातसल्य से वंचित ही रह जाएगा और उसी के कारण मेरा बच्चा मुझसे, परिवार से, पूरे समाज से भी दूर होता जाएगा वो इतना ही समझेगा कि इस दुनिया में सिर्फ money is important घर, परिवार, समाज, धर्म वगेरा सब कुछ secondary है क्योंकि मेरे माबाब भी सब कुछ छोड़कर उसी के पीछे दोड़ते हैं इसलिए by hook और crook money इकटा करने की विचार धारा उसके मन में बैठ जाएगी और वही आगे जाकर छोटी या बड़ी साइज में क्रिमिनल माइंड का स्वरूप ले लेगी कहिए आपका बच्चा आपको, परिवार को या समाज को उपियोगी बने ऐसा चाहते हो कि एनी भी बने ऐसी इच्छा है आपकी विश आपकी है शान्ती से open mind से सूचेगा बाकि ये विशे तो बहुत बड़ा है हमने तो सिर्फ एक point ही सोचा है इसका अब तक के सारे episodes में हमने career related points को संक्षप्त में जाना है इन सारे वीडियोज को अगर आप साथ में देखेंगे तो आपको सवालों के जवाब तुरंत मिलेंगे और इन सारे मुद्दों को आसानी से समझने में लाब भी होगा अगर आपको कुछ जच नहीं रहा तो neutral mind से दोबारा एक बर देखिए फिर भी नहीं बैठ रहा तो नीचे comment section में comment कीजिए धन्यवाद